Video का आगाज़ दो क्वेश्चन के साथ करूंगा। पहला क्वेश्चन ये है कि iota की क्या वैल्यू है, दूसरा क्वेश्चन ये है कि iota स्क्वायर की क्या वैल्यू है। अगर आपका जवाब पहले क्वेश्चन का है कि अंडर रूट माइनस वन और दूसरे क्वेश्चन का आंसर है माइनस वन, यानी कि iota की value under root minus one और iota स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन है। अगर आपको ये पता है, इससे पिछले क्वेश्चन आप डिटेल से समझ चुके हैं, तो question number seven exercise two point six का अब आपके लिए काफ़ी आसान होगा। अगर आपने पिछले क्वेश्चन वन से लेकर सिक्स तक अभी तक नहीं समझे, उनकी वीडियोज़ नहीं देखी या आप अपने टीचर से नहीं उसको अच्छे तरीके से समझा, तो क्वेश्चन नंबर सेवन माजरत के साथ आपको अच्छे तरीके से समझ नहीं आएगा। पहले उन वीडियोज़ को देखिए, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन को समझेंगे तो आपको बड़ी आसानी से क्वेश्चन नंबर सेवन जो है समझ आ जाएगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। उसका फ़ायदा ये होगा कि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगा। अभी चलेंगे व्हाइट बोर्ड की तरफ और एक्सरसाइज टू पॉइंट सिक्स का क्वेश्चन नंबर सेवन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन की स्टेटमेंट को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन की स्टेटमेंट है solve the following equation for the real x and y, यानी आपने तीन इक्वेशन दी हुई हैं। पहली इक्वेशन पार्ट वन है, इसमें आपने x और y की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। x की क्या वैल्यू, y की क्या वैल्यू है वो फाइंड करनी है आपने, इसलिए यहाँ पे ये क्लियरली मेंशन है कि आपने x और y की वैल्यू फाइंड करने हैं। पार्ट वन है इसका two minus three iota into x plus y iota is equal to four plus iota, ठीक है। इसको आपने ऐसा नहीं है कि लेफ्ट हैंड साइड को राइट हैंड साइड के इक्वल करना है, बल्कि आपने x और y की वैल्यू फाइंड करने हैं। क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं कि हम क्या करेंगे, टू को इससे मल्टीप्लाई करेंगे x plus Y iota से, जैसे two into x plus y iota, फिर माइनस थ्री iota को मल्टीप्लाई करेंगे x plus Y iota से, यानी एक दफ़ा टू को करना है, एक दफ़ा माइनस थ्री iota को करना है, is equal to four plus iota. उसके बाद नेक्स्ट स्टेप है, नेक्स्ट स्टेप में इस टू को मल्टीप्लाई करेंगे टू एक्स हो जाएगा, इसको करेंगे तो टू वाई iota हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में थ्री को इससे करेंगे तो थ्री एक्स iota हो जाएगा, फिर इस थ्री को इससे करेंगे तो minus three y iota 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 square हो जाएगा, बाहर माइनस है अंदर साइन भी चेंज हो जाएगा, तो प्लस है तो माइनस हो जाएगा, is equal to four plus iota. अब नेक्स्ट स्टेप में हमने क्या करना है कि क्वेश्चन को साथ साथ ज़हन में रखना है कि ऊपर आपने x और y की वैल्यू फाइंड करनी है। तो हम क्या करेंगे कि इसको कंपेयर करने के लिए x वाली टर्म एक तरफ, y वाली टर्म एक तरफ, और जो iota वाली टर्म्स हैं उनको एक तरफ कर लेंगे। क्या करते हैं कि टू एक्स वैसे का वैसे ही आएगा, प्लस अब आप देखें iota इधर भी है, iota इधर भी है, लेकिन iota इधर भी है, तो हम क्या करेंगे कि इन दो को इकट्ठा कर लेते हैं और इसको अलग सॉल्व कर लेते हैं। क्यों? iota की वैल्यू हमारे पास नहीं पुट करनी है हमने, जबकि iota स्क्वायर की वैल्यू जानते हैं माइनस वन है, जैसे कि वीडियो के स्टार्ट में मैंने कहा था, तो ये सॉल्व हो जाएगी, इसको वैसे ही चलाते हैं। तो ये करेंगे कि two y iota minus three x iota, इसमें से मैंने iota कॉमन ले लिया, iota इधर भी है, iota इधर भी है, इसको मैंने बाहर लिखा, अंदर आ गया two y minus three x, two y minus three x, यहाँ पे माइनस का साइन जो है वो आएगा, ठीक है, minus three y iota square, iota square की वैल्यू जानते हैं माइनस वन है, वो मैंने माइनस वन पुट कर दी है। Three y minus iota is equal to four plus iota. Next time में आपके आएगा two x plus two y minus three x iota वैसे के वैसे आएगा, ये वाला जो माइनस है इस माइनस के साथ ऐड हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस थ्री वाई आ जाएगा is equal to four plus iota. अब हमने क्या करना है कि टू एक्स आपको नज़र आ रहा है प्लस थ्री वाई, इसको मैं अलहदा लिख लेता हूँ, यानी कि two x plus three y को मैं शुरू में लिख लेता हूँ, plus two y minus three x whole के साथ iota लगा, इसको अलहदा लिख लेता हूँ क्योंकि मैं रियल पार्ट और imaginary part जो है अलहदा करना चाह रहा हूँ। iota वाला पार्ट अलहदा कर लेते हैं, iota के बगैर अलहदा कर लेते हैं, is equal to four plus iota. अब इसको हमने सिंप्लीफाई कर लिया। अब नेक्स्ट टाइम में क्या करना है, बाय कंपेयरिंग, कंपेयरिंग से मुराद ये है कि यहाँ पे आपको iota के बगैर ये वाली जो वैल्यू है, ये यहाँ टर्म आपको नज़र आ रही है, इधर iota के बगैर फोर है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, two x plus three y is equal to four हो गया, two x plus three y is equal to four हो गया, और यहाँ पे iota के साथ वन लगा हुआ है जो कि नज़र नहीं आ रहा, मैं लिख देता हूँ। तो two y minus three x, two y minus three x is equal to one कर दिया है, यानी iota जो है दोनों तरफ से आप कैंसिल भी कर सकते हैं, तो आपके पास यहाँ पे वन है, तो two y minus three x is equal to one. Iota की ज़रूरत नहीं है हमें, एक्स और वाई की ज़रूरत है। तो मैंने दो इक्वेशन बना ली हैं, एक को मैंने इक्वेशन वन का नाम दिया है और दूसरी को मैंने इक्वेशन टू का नाम दिया है। ये आपके पास दो इक्वेशन बनेगी। इन इक्वेशन को मजीद सॉल्व करने के बाद हम एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। अब इक्वेशन को कैसे फाइंड करना है, याद अगर हो तो उस वीडियो का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट नाइन है क्लास एट की। क्लास एट में हमने इस इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए तीन अलग अलग मेथड भी पढ़े हैं और उनकी डिटेल से प्रैक्टिस भी की है। तो उनमें से कोई भी एक मेथड अप्लाई करेंगे, मेथड अप्लाई करने के बाद आप इन इक्वेशन को सॉल्व कर लेंगे। तो इक्वेशन को पहले लिखते हैं, two x plus three y is equal to four, two x plus three y is equal to four, और यहाँ पे two y minus three x is equal to one है, तो मैं करता हूँ माइनस थ्री एक्स को पहले लिख लेता हूँ और प्लस टू वाई को बाद में लिखता हूँ और is equal to one, यानी इक्वेशन को तरतीब दे लेते हैं। अब इक्वेशन को सॉल्व करने के जो मेथड है, पहला मेथड है इक्वेटिंग the coefficient, दूसरा मेथड है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, और तीसरा मेथड है सब्स्टिट्यूशन, यानी आपने सब्स्टिट्यूशन के जरिए सॉल्व करना है। लेकिन तीन मेथड को अलग अलग डिस्क्राइब करने का फ़ायदा नहीं और ज़रूरत भी नहीं है, उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। जो मेथड मुझे सबसे ज़्यादा आसान लगता है, method of equating the coefficient, उसी मेथड से सॉल्व करेंगे और उसी से आसानी से सॉल्व भी हो जाएगा। उसको सॉल्व करने का तरीकाकार ये होता है कि यहाँ से x और y यानी x की वैल्यू निकालेंगे या आप y की वैल्यू निकालेंगे, किसी एक की वैल्यू अगर निकाल लेंगे तो दूसरी की वैल्यू निकालना बहुत आसान हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं x के साथ टू लगा हुआ है, यहाँ पे x के साथ थ्री लगा हुआ है। Method of equating the coefficient से मुराद ये है कि इसके जो कोफिशिएंट है x के, यहाँ पे टू है, यहाँ पे थ्री है, किसी तरीके इनको बराबर कर दिया जाए। जब अगर इनको बराबर कर देंगे तो हम इनको सिंप्लीफाई करके काट के हम y की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो इसका हल ये है कि इनको बराबर कैसे करेंगे, टू और थ्री को बराबर कैसे करेंगे। टू और थ्री को बराबर करने का तरीकाकार ये है कि टू और थ्री का एल सी एम लें। टू और थ्री का एल सी एम आता है सिक्स। हम क्या करते हैं, टू को भी सिक्स कर लेते हैं और थ्री को भी सिक्स कर लेते हैं, जो हमारे लिए आसान है। हम इनको ट्वेल्व भी कर सकते हैं, इसको भी ट्वेल्व कर सकते हैं, तब भी ये सॉल्व हो जाएगा। लेकिन हम इसका एल सी एम लेके छोटे से छोटे नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं ताकि हमारा काम आसान हो जाए। तो मैंने एक स्टेटमेंट यहाँ पे लिखी हुई है, मल्टीप्लाइंग इक्वेशन वन, यानी कि ये वाली जो इक्वेशन वन है इसको मल्टीप्लाई करा दें थ्री के साथ, एंड इक्वेशन टू को मल्टीप्लाई करा दें आप टू के साथ। क्यों? इक्वेशन वन को मल्टीप्लाई करेंगे थ्री टू ज़र सिक्स हो जाएगा, इसको टू से करेंगे तो ये भी थ्री टू ज़र सिक्स हो जाएगा। तो मैंने ये स्टेटमेंट यहाँ पे लिख दी है, ये मैंने इक्वेशन वन लिखी है, two x plus three y is equal to four. तो मैंने साथ थ्री से इधर भी मल्टीप्लाई किया है तो थ्री से आपने इधर भी मल्टीप्लाई करना है। ये बात याद रखें, इक्वेशन के दोनों तरफ कोई भी काम करना है तो इक्वेशन के दोनों तरफ करना है। अगर मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो राइट हैंड साइड पे भी करें और लेफ्ट हैंड साइड पे भी करें, तो जिस तरह के मैंने किया है। तो ये आपके पास हो जाएगा six x plus nine y is equal to twelve, यानी इक्वेशन वन को हमने थ्री से मल्टीप्लाई किया है और नई इक्वेशन हमारे पास आ गई है जिसको मैंने तीन का नाम दिया है, equation number three six x plus nine y is equal to twelve. अब इक्वेशन टू लेते हैं, इक्वेशन टू को टू से मल्टीप्लाई करना है, ये मैंने टू से मल्टीप्लाई किया हुआ है। Two into minus three x plus two y is equal to one multiply by two, multiply करेंगे तो three two ज़ा six minus six x plus two two ज़ा four is equal to two one ज़ा टू। अब आप देखेंगे कि ये इक्वेशन फोर हो गई है, इसको मैंने इक्वेशन फोर का नाम दिया है, ये माइनस सिक्स एक्स है plus four y is equal to two. तो अब आपके पास दो इक्वेशन आ चुकी हैं, equation number three, equation number four. अब इनको सॉल्व करने के बाद हम x और y की वैल्यूज फाइंड करेंगे। तो अभी मैं क्या करूंगा, ये वाला पोर्शन आपको नजर आता रहेगा, इतना हिस्सा क्वेश्चन का मैं अरेज कर दूंगा, मिटा दूंगा। अगर आप इसको नोट करना चाहते हैं तो वीडियो को यहाँ पे पॉज करके एक सारा क्वेश्चन नोट कर लें, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो के पोर्शन में, नेक्स्ट पार्ट में ये वाला हिस्सा रिमूव करके यहाँ से मैं इक्वेशन में से x और y की वैल्यू फाइंड करेंगे। इसलिए मैंने कहा एहतियातन आपको बता दूँ कि नेक्स्ट जो वीडियो का पार्ट होगा उसमें ये वाला हिस्सा आपको नजर नहीं आएगा। अभी हम जो है by adding equation three and four, equation three और फोर को ऐड करेंगे और x और y का आंसर निकालेंगे। यहाँ पे मैंने ऊपर इक्वेशन थ्री लिखी है six x plus nine y is equal to twelve और इक्वेशन फोर है minus six x plus four y is equal to two, जैसे कि ये मेंशन है। अब क्या करेंगे, बाय एडिंग यहाँ पे प्लस है और यहाँ पे माइनस है, तो प्लस माइनस आपस में कैंसिल हो जाएंगे। इसको कैंसिल करने के लिए सारा काम किया। अब हमने नाइन प्लस फोर क्या हो जाएगा, thirteen y is equal to twelve plus two is equal to fourteen. तो हमने y की वैल्यू फाइंड करनी है, थर्टीन हमारा यहाँ पे आएगा, इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आके डिवाइड हो जाएगा, तो y की वैल्यू आपके पास फोर्टीन बाय थर्टीन आ गया है। अब हमने y की वैल्यू तो फाइंड कर ली है, लेकिन x की वैल्यू भी फाइंड करनी है। तो x की वैल्यू फाइंड करने के लिए हम क्या करेंगे, equation one two three four, चार इक्वेशन आपके पास मौजूद है। इन चार इक्वेशन में से जिस पे मर्जी चाहें आप y की वैल्यू पुट करें तो आपके पास x की वैल्यू आ जाएगी। तो जितनी इक्वेशन की वैल्यूज़ बड़ी होंगी, नंबर बड़ी होंगी, इनको कैलकुलेशन उतनी ज़्यादा मुश्किल होती जाएगी, लेंथी होती जाएगी। अगर आप मैथ में थोड़े से वीक हैं या आसान चाहते हैं तो आप वो वाली इक्वेशन चूज़ करें जिसमें नंबर्स या वैल्यूज़ छोटी हैं। तो इसमें देखा जाए तो यहाँ पे मैंने इक्वेशन वन को चूज़ किया है, इक्वेशन टू को भी किया जा सकता है, लेकिन क्योंकि यहाँ पे माइनस है तो हो सकता है आपको माइनस कन्फ्यूज़ करे, तो मैंने इक्वेशन वन को चूज़ किया है। Putting the value of y, putting the value of y, यानी y की वैल्यू इक्वेशन वन में पुट करते हैं तो हमारी x की वैल्यू आ जाएगी। इक्वेशन वन क्या है, two x plus three y is equal to four, two x plus three y is equal to four में हम यहाँ पे y लिखा हुआ है, y की वैल्यू मैंने फोर्टीन बाय थर्टीन पुट की है। नेक्स्ट टाइम में क्या करेंगे, two x is equal to fourteen को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टी टू आएगा, नीचे थर्टीन वैसे का वैसे आएगा, is equal to four. Next उससे नेक्स्ट टाइम में यहाँ पे प्लस का forty two divide by thirteen है, ये इस तरफ जाके माइनस का forty two divide by thirteen हो जाएगा। ये हमने क्यों करना है, क्योंकि हमने x को आज़ाद करना है हर किसी चीज़ से ताकि x की वैल्यू आ सके। तो ये मैंने two x is equal to four minus forty two over thirteen है। अब फोर के नीचे भी वन लगाया जा सकता है क्योंकि वन इसके अंदर मौजूद है। अब दरमियान में माइनस है, एल सी एम ले लें, डिनोमिनेटर सेम कर लें, आपकी मर्जी है। मुझे डिनोमिनेटर सेम करना आसान लगता है इसलिए मैं डिनोमिनेटर सेम कराता हूँ। इधर थर्टीन है, इधर भी थर्टीन ले आएंगे तो हमारा काम आसान हो जाएगा। तो इधर थर्टीन लाने के लिए नीचे भी और ऊपर भी थर्टीन से मल्टीप्लाई कर दें, जैसे कि मैंने किया है। फोर को थर्टीन से मल्टीप्लाई किया है और वन को भी थर्टीन से करेंगे तो thirteen four ज़ार fifty two divide by thirteen minus forty two over thirteen हो जाएगा। डिनोमिनेटर सेम हो गए हैं तो डिनोमिनेटर एक दफ़ा लिखेंगे, ऊपर fifty two minus forty two कर देंगे। Fifty two minus forty two is equal to ten over thirty, two x is equal to ten over thirty आपके पास आ गया। तो अभी भी एक्स के साथ टू लगा हुआ है, इस टू को भी यहाँ से रिमूव करना है ताकि हमारे पास एक्स की वैल्यू आ सके। तो हम क्या करेंगे, मैं नीचे जगह खत्म हो गई है, उम्मीद है ये नज़र आ रहा होगा, अगर नहीं नज़र आ रहा तो two x is equal to ten by thirty लिखा हुआ है जो कि यहाँ पे मैंने दोबारा लिख दिया है। तो हम क्या करेंगे, टू इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आके डिवाइड होगा तो x is equal to ten divide by thirteen multiply by two हो जाएगा। तो क्या करेंगे, टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, तो फाइव ओवर थर्टीन। अब ये मजीद सिंप्लीफाई नहीं होता, x is equal to five over thirteen यही इसका आंसर है। हमने भी यही निकालना था, x की वैल्यू फाइंड करनी थी और y की वैल्यू फाइंड करनी थी, जो कि मैंने आपको करके दे दी है। उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको समझ आया होगा। फिर भी अगर किसी किस्म का मसला हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अभी हम क्वेश्चन नंबर सेवन का पार्ट टू सॉल्व करेंगे। पार्ट टू आपके पास उसकी स्टेटमेंट है three minus two iota into x plus five iota is equal to two into x minus two y iota plus two iota minus one. Question मुश्किल नहीं है, देखने में लग रहा है, लेकिन अगर इसका पार्ट वन आपने अच्छे तरीके से समझा है तो पार्ट टू भी आपके लिए इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं, वही मेथड है, बस यहाँ पे थोड़ा सा इसको बढ़ा दिया इनको, तो इतने परेशानी वाली बात नहीं है। क्या करेंगे हम, क्या करते हैं, इस थ्री को इस पूरे से मल्टीप्लाई करते हैं, फिर माइनस टू iota को करते हैं, three into x plus y iota ब्रैकेट क्लोज करेंगे, माइनस टू iota को x plus Y iota से मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ भी इस टू को अंदर मल्टीप्लाई कर दें टू एक्स और इससे भी कर दें two x minus four y iota आएगा plus two iota minus one. तो नेक्स्ट टाइम में क्या करेंगे, अब इस थ्री को अंदर मल्टीप्लाई करते हैं एक्स के साथ, फिर वाई iota के साथ, ये हो जाएगा three x plus three y iota minus इस टू iota को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस टू एक्स iota हो जाएगा, बाहर माइनस से अंदर साइन चेंज हो जाएगा तो ये टू वाई iota स्केयर हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा। इधर two x minus four y iota plus two iota minus one वैसे का वैसे आएगा, यहाँ पे मजीद कोई सिंप्लीफिकेशन नहीं हो सकती। नेक्स्ट टाइम में हम क्या करते हैं कि इसको वैसे ही लिखते हैं three x plus three y iota minus two x iota. यहाँ पे iota स्क्वायर की वैल्यू अगर पुट करेंगे, iota स्क्वायर की वैल्यू पुट करेंगे तो वो माइनस वन आएगी, माइनस वन यहाँ पे पुट करेंगे तो वन को टू से करेंगे तो टू ही होएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, टू वाई यहाँ पे आ जाएगा। ये तब्दीली यहाँ पे इस स्टेप में आई है, बाकी स्टेप सारे का सारा वैसे ही है। नेक्स्ट स्टेप में आप क्या करते हैं, नेक्स्ट स्टेप में थोड़ा सा सोचना है आपने कि इसमें से कोई नंबर ऐड होता हो, कोई सब्ट्रैक्ट होता हो, iota स्क्वायर की वैल्यू पुट होती हो, सब कुछ काम कर लिया। अब अब हमने यहाँ से थोड़ा सा ट्रिक दिमाग यूज़ कर रहे हैं कि यहाँ पे देखें कुछ भी नहीं हो सकता, यहाँ पे भी कोई और मजीद प्रोसेस नहीं कर सकते। तो हमने क्या कर रहे हैं, हमारा बेसिकली जो टारगेट है वो है कि एक्स और वाई की वैल्यू निकालना, iota को रिमूव करना और एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करना। तो हम ये देखते हैं कि ये आपका एक टू iota माइनस वन यानी आपका माइनस वन रियल पार्ट है, टू iota imaginary part है, यहाँ पे टू एक्स है तो यहाँ पे भी थ्री एक्स है, ठीक है, यहाँ पे फोर वाई iota है तो यहाँ भी थ्री वाई iota है। तो हम इन दोनों को उठा के इक्वेशन के उस तरफ ले जाते हैं। क्यों लेके जाते हैं, इसका आसान हल समझ लें। आप समझ लें इनकी जो फैमिली है, इनके जो रिश्तेदार हैं, इनकी जो बरादरी है, वो सारी इधर मौजूद है, ठीक है। तो इनका इधर होने का कोई फ़ायदा नहीं है। हम क्या करेंगे, इनको उठाएंगे और इधर कर देंगे, इन इक्वेशन के दूसरी तरफ लेके जा रहे हैं तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, इसको इधर ही रहने देते हैं। तो हम करेंगे three x plus three y iota minus two x iota plus two y वैसे का वैसा, ये इधर आएगा तो ये प्लस क्या है तो माइनस टू एक्स हो जाएगा, ये माइनस क्या है तो ये प्लस का हो जाएगा, प्लस फोर वाई iota हो जाएगा, is equal to minus one plus two iota रहेगा आपके पास। आप क्या करते हैं कि ये थ्री एक्स है और ये माइनस टू एक्स है, थ्री माइनस टू एक्स करेंगे तो खाली आपके पास एक्स आएगा, फिर उसके बाद टू वाई है, इसको पहले लिख लेते हैं, यानी एक्स और वाई को इकट्ठा करते हैं। फिर यहाँ पे देखें minus two x iota, minus two x iota पहले आएगा, प्लस थ्री वाई iota और plus four y iota iota आपके पास सेवन वाई iota हो जाएगा, is equal to minus one plus two iota, यानी माइनस वन मैंने पहले कर दिया, टू iota बाद में कर दिया, इसको भी एक स्टैंडर्ड फॉर्म में कर दिया। अब क्या करेंगे, x plus two y, x plus two y minus, यहाँ पे मैं iota बाहर कॉमन ले लूँगा, दो iota iota मैंने बाहर कॉमन लिया तो माइनस बाहर कॉमन जाएगा, two x minus seven y हो जाएगा, साथ iota वैसे का वैसे आ जाएगा, बाहर माइनस कॉमन लिया है तो ये प्लस का माइनस, प्लस का साइन चेंज होकर माइनस हो जाएगा, is equal to minus one plus two iota. अब हमने क्या करना है, इसको कंपेयर करना है कि यहाँ पे ये रियल पार्ट है यानी iota के बगैर है, इधर iota के बगैर आपके पास माइनस वन है, तो x plus two y is equal to minus one. अब ये iota इधर से समझ लें काट दें तो आपके पास ये ब्रैकेट्स ओपन करेंगे तो minus two x plus seven आ जाएगा, minus two x minus minus plus हो जाएगा, minus two x plus seven y is equal to, इधर टू है iota के साथ तो टू आ जाएगा। ये अब हमने इक्वेशन वन है और इक्वेशन टू आपके पास अब आ चुकी है, एक इक्वेशन वन है एक इक्वेशन टू है। यहाँ पे जस्ट ब्रैकेट इसलिए क्लोज की थी या ओपन की थी ताकि iota को कॉमन ले सके और iota के क्वेश्चन में रिमूव कर सकें, जो कि मैंने यहाँ पे कर दिया है। अब आपके पास दो इक्वेशन आ गई हैं, इक्वेशन वन है इक्वेशन टू। इनको सॉल्व करने के बाद हम अपनी जो वैल्यू जो निकालना चाह रहे हैं एक्स और वाई की वो निकालेंगे। अच्छा जी, अब हम हमारे पास जैसे कि देख सकते हैं इक्वेशन वन इक्वेशन टू है, बाकी मैंने क्वेश्चन रिमूव कर दिया, होपफुली आपने नोट भी कर लिया होगा। अब इक्वेशन वन है x plus two y is equal to minus one और minus two x plus seven y is equal to two. आप क्या करेंगे, पहले ही मेथड अप्लाई करेंगे जो मेथड हमने पिछली दफ़ा की है कि बाय इक्वेटिंग the coefficient, यानी कि x के जो कोफिशिएंट है इनको कंपेयर करते हैं। यहाँ पे माइनस टू है, यहाँ पे वन है, तो इनको बराबर कर लेते हैं। यहाँ भी टू ले आते हैं, यहाँ टू ले टू ले टू ले आएंगे, यहाँ पे भी टू है, तो हमारा काम आसान हो जाएगा। तो यहाँ पे टू लाने के लिए क्या करेंगे, by multiplying two by multiplying with two with equation one, यानी मल्टीप्लाइंग बाय टू कर लें, बाय टू इक्वेशन वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो मैंने लिखा है two into x plus two y is equal to minus one multiply by two, multiply हो गए two x plus four y two two four y is equal to minus two आ जाएगा। इसको नाम दे दें इक्वेशन थ्री का। ऊपर अब स्टेटमेंट लिखी है by adding equation two and three. अब इस इक्वेशन को आप भूल जाएं, इसको ज़रूरत नहीं है। इक्वेशन नंबर टू और इक्वेशन नंबर थ्री को ऐड करेंगे तो minus two x plus seven y is equal to two, equation number two और इक्वेशन नंबर थ्री ये वाली है, two x plus four y is equal to minus two, इनको ऐड करेंगे, ये आपके पास यहाँ पे प्लस है, प्लस माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा, सात और चार ग्यारह, ग्यारह वाई is equal to, ये भी आपस में कैंसिल हो जाएगा, एक प्लस का एक माइनस का, तो eleven y is equal to zero, y is equal to zero over eleven हो जाएगा और y की वैल्यू जो आपके पास जीरो आएगी। Y की वैल्यू जीरो आ गई है। अब x की वैल्यू फाइंड करना चाह रहे हैं तो इस इक्वेशन पे मैंने क्रॉस लगाया, इससे ये मुराद नहीं है कि ये ख़त्म हो गई है। इसमें आप x की वैल्यू फाइंड करने के लिए आपके पास तीन इक्वेशन है, जो आपको आसान लगती है, मुझे ये वाली आसान लग रही है तो इसमें मैं y की वैल्यू पुट करूंगा और x निकाल लूंगा। ये मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है x plus two y is equal to minus one, x is equal to two into y की जगह मैंने उसकी वैल्यू पुट की है जीरो, तो टू जीरो ज़ार जीरो हो जाएगा, तो ये वैसे ही ख़त्म हो जाएगा, x is equal to minus one आ जाएगा। x की वैल्यू आपके पास माइनस वन आ चुकी है, y की वैल्यू आपके पास जीरो आ चुकी है और यही हमने इस क्वेश्चन में फाइंड करना था कि x की वैल्यू क्या है और y की वैल्यू क्या है। उम्मीद है ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे तरीके से समझ आया होगा। फाइनली इस एक्सरसाइज का और इस यूनिट का last question, question number seven का पार्ट थ्री आपके पास है three plus four iota whole का square minus two into x minus y iota is equal to x plus y iota. यहाँ पे एक फार्मूला मैं मेंशन कर देता हूँ, जो फार्मूला इस क्वेश्चन में इस्तेमाल हुआ है, a plus b whole square a square plus two a b plus b square. तो यहाँ पे होल स्क्वायर है, a plus b whole square का फार्मूला अप्लाई करेंगे, a square plus two a b plus b square. तो ए आपका यहाँ पे थ्री है, मैं यहाँ पे मेंशन कर सकता हूँ, और बी आपका यहाँ पे फोर iota होगा। जहाँ जहाँ ए आना है वहाँ पे थ्री का स्क्वायर आएगा और जहाँ बी आना है वहाँ पे फोर iota आएगा, यानी ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर थ्री का square plus four iota whole square plus two into a b, two फार्मूले वाला, ए आपका थ्री है और बी आपका फोर iota, इसको मैंने ब्रैकेट्स के अंदर लिख दिया, यहाँ पे फार्मूला अप्लाई हुआ है। माइनस टू अंदर मल्टीप्लाई होगा, टू एक्स हो जाएगा और minus minus plus two y iota और एक्स प्लस वाई iota वैसे का वैसे आएगा। इसको मजीद सॉल्व करेंगे, थ्री का square nine plus four three ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा twenty four iota plus sixteen, four का square sixteen iota square minus two x plus two y iota is equal to x plus y iota. Next time में क्या करेंगे, iota स्क्वायर की वैल्यू पुट करेंगे माइनस वन, तो nine plus twenty four iota plus sixteen into minus one minus two x plus two y iota is equal to x plus y iota. इससे नेक्स्ट टाइम में ये माइनस इससे मल्टीप्लाई होगा, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, माइनस सिक्सटीन आएगा, बाकी सारे का सारा स्टेप सेम ही रहेगा। आप क्या करेंगे, आप इसको फर्दर सॉल्व करते हैं, नाइन और सिक्सटीन को सॉल्व करें, नाइन माइनस सिक्सटीन करेंगे तो माइनस सेवन आएगा, माइनस सेवन के साथ माइनस टू एक्स लिख लेते हैं और प्लस ट्वेंटी फोर iota और प्लस टू वाई iota, यानी iota वाली वैल्यूज़ को अलहदा मिला लेते हैं और जो iota के बगैर इनको मैंने अलहदा लिख लिया है, यहाँ पे एक्स प्लस वाई iota वैसे का वैसे आएगा। नेक्स्ट टाइम में क्या करते हैं, minus seven minus two x plus twenty four plus two y, iota मैंने यहाँ पे कॉमन ले लिया जैसे कि पिछले क्वेश्चन में करते आ रहे हैं, is equal to x plus y iota. अब आखिरी स्टेप इसका इस साइड पे बाय कंपेयरिंग, इनको कंपेयर करेंगे, iota के बगैर ये वैल्यूज़ आपको नज़र आ रही हैं और ठीक है यहाँ पे iota के बगैर ये है, तो minus seven minus two x is equal to x होगा और twenty four plus two y iota यहाँ से इधर से दोनों तरफ से काट दें तो twenty four plus two y is equal to यहाँ पे वाई आएगा, twenty four plus two y is equal to y। अब आपके पास इक्वेशन वन इक्वेशन टू है, सिंपल इक्वेशन है, इनको पहले को इक्वेशन से आसान है इनको सॉल्व करना, इनको मजीद को प्रोसेस किए बगैर आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। जैसे कि minus seven minus two x is equal to x, ये इक्वेशन वन थी, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे एक ही वेरिएबल एक्स ही नज़र आ रहा है आपको, तो एक्स जो हम क्या करेंगे यहाँ पे माइनस टू एक्स है तो इक्वेशन के दूसरी तरफ जब जाएगा माइनस सेवन तो ये उधर जाके प्लस टू एक्स हो जाएगा, जैसे कि मैंने किया हुआ है। Minus seven is equal to x plus two x, x plus two x ये थ्री एक्स हो जाएगा, three x is equal to minus seven आएगा, तो थ्री इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आके डिवाइड होगा तो माइनस सेवन ओवर थ्री, तो एक्स की वैल्यू जो है आपके पास आ चुकी है minus seven over three. Y की वैल्यू यहाँ से फाइंड करेंगे, twenty four plus two y is equal to y, तो हमने क्या करना है, y की वैल्यू फाइंड करना है, ट्वेंटी फोर इधर ही रहेगा, टू वाई उधर जाके माइनस हो जाएगा, y minus two Y आएगा, तो twenty four is equal to minus y आएगा। हमने माइनस वाई की वैल्यू फाइंड नहीं करनी है, हमने प्लस वाई की वैल्यू फाइंड करनी है तो दोनों को माइनस से मल्टीप्लाई कर दें या माइनस उठा के इधर लगा दें ट्वेंटी फोर के साथ, तब भी आपकी मर्जी है जैसा आप करने चाहें। तो y की वैल्यू माइनस ट्वेंटी फोर आएगी, दोनों तरफ माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे, चलें कर देते हैं, इधर से भी करेंगे माइनस से और इसको भी करेंगे, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ये माइनस ट्वेंटी फोर आएगा। इस तरह x की value minus seven over three और y की वैल्यू माइनस ट्वेंटी फोर आ चुकी है। इसी क्वेश्चन के साथ ही हमारी एक्सरसाइज और हमारा यूनिट कंप्लीट हो चुका है। काफ़ी लंबी एक्सरसाइज थी, मैंने काफ़ी डिटेल से आपको एक एक क्वेश्चन पूरी एक्सरसाइज का समझाया। हो सकता है किसी जगह को गलती हो गई हो, कुछ समझाने में कोताही रह गई हो, तो उसको एडवांस में सॉरी कर लेता हूँ उसके लिए। मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है। यहाँ पे मेरा काम ख़त्म होता है और अब आपका काम शुरू हो जाता है कि आपने इसको अच्छे तरीके से समझना है और अच्छे तरीके से इसको अंडरस्टैंड करने के बाद खुद सोल्व करने हैं वीडियो को देखे बगैर, तब आपको मैथ बेहतर तरीके से समझ आएगी। वीडियो अगर अच्छी लगी है इसको लाइक कर दें, शेयर कर दें। आपसे मुलाकात होती है किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।